सौक से करोणों का ब्रैंड बनने का किस्सा कहानी हल्दी राम की हर सफल कहानी के पीछे बहुत सारी मेहनद चुपी होती है और हर सफल प्यापार के पीछे भी किसी ना किसी का योगदान जुड़ा होता है किसी में बड़ी कंपनी की शुर्बात बहुत छोटे लिवल परी होती है इसी तरह की एक स्टोरी फेमस पूट ब्रांड हल्दीराम की भी है हल्दीराम भुजिया, सेव, हल्दीराम की सोन पापड़ी और कई तरह की नमकीन और स्नाक्स का स्वार हमाली जबान पर चड़ा हुआ है लेकिन क्या ये शुर्बात से ही इतना ही फेमस था? जी नहीं, ये तो भारत के एक छोटे से शहर, बीकानेर में एक छोटे से व्यापारी के शुरू की गई एक छोटी सी दुकान थी जिसने आज परिवार के सदस्यों की मेहनत की बदौलत ना केवल इस छोटी सी दुकान को ब्रैंड नेम बना दिया, बलकि कई लोगों को रोजकार भी दिया है आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कैसे एक छोटी दुकान से की गई शुरूबात आज इतना बड़ा कारूबार बन गया है किस वज़े से हल्दी राम के प्रोडक्ट्स आज देश विदेश में लोगप्री हो चुके हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलिए और बेला आइकन को जरूर दबाईए हल्दी राम के शुरूबात गंगा विशन अगरवाल ने 1937 में बीका नेर में एक छोटी दुकान खोल कर की थी मशूर बीका नेरी भुजिया को उन्होंने नया जायका दिया गंगा विशन जी की मेहनत की बदौलत वो दुकान भुजिया वाले के नाम से मशूर हो गए उनको हल्दी राम के नाम से जाना जाता था इसलिए दुकान का नाम हल्दी राम कर दिया गया जो गंगा विशन जी विशन जी का एक और नाम था आज हल्दी राम के manufacturing plant नाकपुर, कोलकता, दिल्ली और बीका ने राधी जगहों पर भी है इसके अलावा हल्दी राम के हुद के retail chain store और कई restaurant नाकपुर और दिल्ली में भी है भारत के अलावा अब इस company के उत्पाद और कई देशों जैसे United Kingdom, Sri Lanka, United America, Canada, United Arab Emirates, Australia, New Zealand, Japan और Thailand जैसे कई देशों में भी इंपोर्ट होते हैं हल्दी राम ने अपना पहला manufacturing plant कोलकता में डाला था इसके बाद company का दूसरा और बड़ा plant दिल्ली में स्थापित किया गया इसके बाद भारत की राजधानी दिल्ली में इसका एक और plant डाला गया 1990 में दिल्ली में स्थापित हल्दी राम का ये plant एक retail store भी है साल 2003 में हल्दी राम ने अपने customers के लिए convenience food बनाने का process शुरू किया साल 2014 में Trust Research Advisory की एक report के मताबिक हल्दी राम भारत की सबसे भरोसे मन ब्रैंट्स में 55 नंबर पर था हल्दी राम के अलग-अलग तरह के कुल 400 products हैं इन products में नमकीन, Western Stacks, भारतिय मिठाया, cookies, पापर और अचार भी शामिल है साल 1990 से company ने Ready to Eat Food का production भी शुरू किया हल्दी राम हिंदुस्तान का एक बहुत बड़ा brand है ये अपने products की marketing के लिए traditional तरीके ही use करता है आपको हल्दी राम के products हर bakery और retail store पर आसानी से मिल जाएंगे इसके अलाबा, हल्दी राम अपने products को online भी उपलब्त करवाता है इसके अलाबा, इस company के product की खीमत भी तूसरी company के तुलना में बहुत काम है साल 2018 में हल्दी राम का revenue 13% से बढ़का 4000 करोड के आंकडे को पार कर गया हल्दी राम company तीन अलग areas में अपना व्यापार करती है जिसमें हल्दी राम snack and ethnic food, नागपूर based हल्दी राम food international और हल्दी राम भुजिया वाला शामिल है आज हल्दी राम जैसी company यूथ के लिए एक example है कि कैसे एक शुरुबात करके खुद को set किया जा सकता है और पहले तो marketing के modern तरीखी भी उपलब नहीं थे लोगों तक पहुँचना और उन तक अपनी बात पहुँचाना आसान नहीं था लेकिन आज के modern era में सब मुपकिन है अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया तो like और share करें ऐसे ही famous ब्रांट्स की success stories के लिए comment करके हमें जरूर बताए